दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आपका हिंदी वीडियों के सबसे नमबर न चैनल सुभम क्लासेस पर दोस्तों अगर आप क्लास 10 टेल की स्टुडेंट हो और आपको 2021 पे बोर्ड एक्जाम देना है तो यह वीडियो आपके लिए काफी स्पेसल वीडियो क्यों कि आज की इ आते हैं महिनत करकर 90 प्लस स्कोर करना है तो आज की इस वीडियो में आपको टिप्स बताऊंगा अगर आप इसे फॉलो करते हो तो मैं आपको प्रॉमिस कर सकता हो कि आप 50 परसंट पाने वाले हो तो आप 90 परसंट पाने से को नहीं रोख सकता क्योंकि इस चैनल से हर साल ल इस चैनल पर बने रहो जो चीजे मैं आपको बताऊंगो वो सारा जनुवन चीज है इसी तरीके से हर साल बच्चे 90 प्लस स्कोर करते हैं तो अगर आप भी यह चीजे अपनाते हो तो आपको भी 90 प्लस पाने से को नहीं रोख सकता है तो इस वीडियो को सुरू कर सुरू से किस तरीके से पढ़ाई करनी है ठीक है सबसे पहला आपको एक काम करना है कि आपको mental pressure नहीं लेना है mental pressure मतलब आपको tsunami नहीं बनाना है कि आप 10-12 की student हो ठीक है यह जैसे ही आप 9-10-11 में जिस तरीके से आपने normal तरीके से पढ़ाई की थी same SI class है अगर आप same normal चीजे लेके च score करोगे लेकिन आपको सिर्फ यहां पर एक काम करना है कि एक जीद बनाना है कि इस बार का जो exam है class 10 में या class 12 में उसमें हम अपना best देंगे मतलब अपनी तरीके से पूरी तयारी करेंगे जो गलतिया हम लोगों ने 9-10 और 11 में किये वो हम लोग 12 में नहीं करेंगे अपना best हैंगे तब आपको 90 प्लस पाने से कोई नहीं रोख सकता है क्योंकि जो मैं आगे आपको tips बताऊंगा और जिस तरीके से साल बन मैं आपकी त्यारी कराऊंगा अगर आप उसे follow करते हो तो अगर आप एक average student हो तो भी आप बहुत अच्छा score करोगा ठीक है तो हुआ ने बन करोगे तो automatic confidence आएगा और confidence आगे तो success पाने से आपको कोई नहीं रोख सकता ठीक है तो सबसे पहले आपको confidence कैसे आगा confidence आपको school coaching में आप दिन बर बिता दो confidence आप में नहीं आएगा जब तक आप self study ना करोगे आपको जब तक chapter नहीं समझ में आएगा तब तक आपके अंद गंटा या तीन से चार गंटा हमें daily self study करना है clear है जो आप school coaching के working hour को नहीं जोड़ो clear है तीसरा आपको काम करना है जो सबसे most important काम है आपको अपना एक aim या goal बनाना है ठीक है बिना aim या goal के आप कुछ achieve नहीं कर सकते ठीक है क्योंकि जब आपको पता ही नहीं रहेगा कि 30% पाना है हमेशा goal बड़ा रहना चीत है जब जब बड़ा रहेगा तो आप उसके लिए महनत करोगे ठीक है जब गोल ही छोटा रहेगा तो उसके लिए महनत क्या करना जब गोल बड़ा रखो गे पंचान प्लस का तो आप 90% तो आराम से पाहोगी ठीक है किसी के कहने पर आपको 10 किताब नहीं लेना है, मतलब आपको साइड बुक नहीं लेना है, ठीक है, आपको 20 किताब नहीं लेना है, आपको सिर्फ एक किताब को फॉलो करना है, वो है NCRT, अगर आप NCRT सिर्फ फॉलो करते हो, तो ये आपका more than sufficient है, 90 plus से above score करने के लिए ठीक ह तो आपसे एक ही request है, आप 20 किताब लेकर और confused होगे, आपको सिर्फ NCRT किताब पढ़नी है, चाहे कोई कितना भी बोले, clear है, और एक काम आपको और करना है, आपको अगर आप board exam में अच्छे marks के score करना चाहते हो, अच्छे marks के score मतलब आप 90 से above score करना चाहते हो, तो आपको सवस्ता पढ़ने के बाद उन्हें हल कर पा रहे हो नहीं, ठीक है, क्योंकि आप जब तक प्रस्मों का जवाब नहीं दे पाऊगे, तो आपको पता ही नहीं चलेगा exam का level क्या है, देखो पढ़ना और समझना जरूरी है, लेकिन आपको answer भी देने का तरीका पता रहना चीर ठीक है, तो यह आपको marks मिलेंगे, तो आपसे request है कि आप previous year paper को भी देखते चलो, और आपके exam के दो महिने पहले से आप पिछले 10 साल या 5 साल का previous year paper जरूर लगाना शुरू कर दो, यह कैसे होगा जब अभी से आप महिनत करकर अपना course complete करोगे, clear है, और आपको एक काम और क किताब रहनी चाहिए, और copy रहनी चाहिए, जिसमें आप खुद से अपने हाथ से notes लिखो, ठीक है, आप जैसे हमारा notes है, उससे समझो, और फिर अपने से बनाओ, या school coaching में जैसे आपका notes है, आप जो teacher लिखवा रहे है, उनको खुद से एक-ए copy बनाओ, ताकि एक-ए copy रह और exercise question है, उन्हें लगा लो, तो आप 90 प्लस सिर्फ anxiety से पास सकते हो, clear है, और एक mistake आपको बिल्कुल नहीं करना है, आपको English Hindi को हर week में एक-ए-दो दिन देना है, जिससे आप इसकी भी त्यारी कर सको, पता चला, आप Physics, Chemistry, Maths में आप 90-90 भी score कर लिए, लेकिन English Hindi में अगर आपका कम आ गया, तो आपका पूरा percentage भी रड़ जागा, तो आपसे request है, आप इसको भी time'd हो, और maths जितने भी छात लिए है, maths का एक ही formula है, आपको practice, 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 तो आप daily इसकी practice करें, और maths की कोसिस करें, दो बार आप साल बर में NCRT को एकदम आराम से लगा दे, कम से कम डो आपको पढ़ाई हर रोज करना है, चाहे दो घंटे या तीन घंटे ठीक है, या फिर एक ही घंटे करना है, लेकिन आपको daily अपना regularty बना कर रखना है, और हमेशा ऐसे दोसको बनाना है, जो पढ़ाई में involved है, जो आपको किसी और चीजों में न भाहिकाई या फिक कुछ रोज परना करें, आप पढ़ने वाले दोस्पना है, इससे आपका भी फाइदा रहेगा और आपके दोसका भी फाइदा रहेगा, और कोई फाल्तू सीन नहीं करना है, जो मैं आपको कहना चाहरा हम आप समझ रहे हूं, clear है, दूसरा आपको बात करना है, स्कूल के हर टेस् तो I hope अगर आप इस सारे points अपनाते हो तो आप अच्छे marks से score करोगे और अगर आप Hindi meeting को किसी भी बोट से हो तो आपको बिल्कुल चिंता करनेक्ट जो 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 चीजे मैं बताया मैं अपने top 100 batch में उस सारा कुछ आपको एवलेवल कराऊंगा जैसे पिछले साल कर रहा था इस साल भी हमारा target है कि गरीब से गरीब बच्चा भी अच्छे सचे marks पाए इसलिए हम लोगों ने price सिर्फ 500 रुपए रखे हैं ताकि हर बच्चा इसको जोईन कर सके ठीक है तो 2021 में मिसन बड़ा है आप इसमें सपोर्ट करो आप तैयारी करो लॉक्डाउन में अच्छे सा सेल्फिश्टेडी करो ताकि अधिक सदिक आपका cover हो सके इसलिए बस क्योंकि अभी जब